नमस्कार प्यारे बच्चों, हम पढ़ रहे हैं आपकी पाठ्यपुस्तक हमारे अतीत भाग दो में पाठ महिलाएँ जाति एवं सुधार। प्यारे बच्चों, पिछली वीडियोस में हमने विस्तारपूर्वक ये पढ़ा कि महिलाओं की स्थिति रूढ़िवादी सोच की वजह से बहुत दयनीय थी और अलग अलग समय पर राजा राम मोहन राय, ईश्वरचंद्र विद्यासागर जी और स्वामी दयानंद सरस्वती जी जैसे समाज सुधारक आगे आए, जिसमें कुछ महिला समाज सुधारक भी आगे आए। उन सब के प्रयासों से महिलाओं की स्थिति में सुधार करने के लिए अनेक कानून पारित हुए। तो इसी तरह की एक कुरीति अन्य थी बाल विवाह। बाल विवाह मतलब अल्प आयु में ही बच्चों की शादी कर देना, ये अपने आप में एक बहुत बड़ी कुरीति थी। और इस पर पाबंदी लगाने के लिए भी अनेक समाज सुधारकों ने काम किया और उन्नीस सौ उनतीस में बाल विवाह निषेध अधिनियम पारित किया गया। अब बच्चों ये बात समझने की है कि जिस तरह से शिक्षा का विकास धीरे धीरे होने लगा और लोगों में जागरूकता आने लगी तो लोग सामाजिक कुरीतियों के प्रति संवेदनशील होने लगे और उनके विरोध में एकजुट होकर आने लगे। तो इतना अधिक संघर्ष बाल विवाह निषेध कानून के लिए नहीं करना पड़ा। और ये उन्नीस सौ उनतीस में ये कानून पारित हो गया और इस समय जो उम्र निर्धारित की गई वो लड़कों के लिए थी 18 वर्ष और लड़कियों के लिए 16 वर्ष। परंतु वर्तमान में ये आप याद रखिएगा, वर्तमान में शादी की उम्र लड़कों के लिए 21 वर्ष है और लड़कियों के लिए 18 वर्ष है। तो इससे छोटी आयु में अगर किसी लड़का या लड़की की शादी होती है तो ये कानूनन अपराध है। तो बच्चों ये महिलाओं की स्थिति के लिए जो सुधारात्मक कदम हुए, एक अन्य कुरीति वो है जाति व्यवस्था। इसके विरुद्ध भी समाज में अनेक समाज सुधारकों ने काम किया। बच्चों हमने अभी जिन समाज सुधारकों का जिक्र किया है उनमें से कई जातीय गैर बराबरी के भी विरोधी थे, जिनमें हम राजा राम मोहन राय जी थे, जिन्होंने सती प्रथा के विरुद्ध आवाज़ उठाई। उन्होंने जाति व्यवस्था की आलोचना भी की थी और उन्होंने पुराने बौद्ध ग्रंथ का अनुवाद किया था। और जाति उन्मूलन के लिए काम करने के लिए बम्बई में 1840 में परमहंस मंडली का गठन किया गया। इन सुधारकों और सुधार संगठनों के सदस्यों में से बहुत सारे ऊंची जाति के लोग थे। मतलब सिर्फ नीची जाति वाले जिनको माना जाता था वही लोग इन मुद्दों पर लामबंद नहीं हुए, अपितु जो ऊंची जाति के लोग भी थे जिनके साथ कोई जातीय भेदभाव नहीं हो रहा था, परंतु फिर भी उन्होंने ये सोचा कि इस तरह की व्यवस्था गलत है, ये गैरकानूनी है और ये अमानवीय है। तो उन्होंने भी अनेक संगठन बना के इसके विरुद्ध आवाज़ उठाई। और ऐसे कई लोग थे जो जाति आधारित समाज व्यवस्था में होने वाले अन्याय के विरुद्ध थे। 19वीं सदी में ईसाई प्रचारक आदिवासी समुदायों और निचली जातियों के बच्चों के लिए स्कूल खोलने लगे। इस प्रकार इन बच्चों को बदलती दुनिया में अपना रास्ता ढूंढने के नए साधन मिलने लगे, क्योंकि जैसे जैसे शिक्षा का विकास हुआ, प्रचार हुआ, प्रसार हुआ, उस तरह लोगों में जागरूकता आने लगी। और इस समय क्या हुआ, बहुत सारे गरीब लोग शहरों से निकलकर नौकरियों की तलाश में शहरों की ओर जा रहे थे, गाँव से निकलकर शहरों की तरफ़ जा रहे थे। नए कारखाने खुल रहे थे, नगर पालिकाओं में नौकरियाँ मिल रही थी। तो ये जो जातीय व्यवस्था थी, ये अधिकतर कहाँ थी? गाँव में, जहाँ पे रूढ़िवादी सोच के लोग अधिक थे और वो उस पुराने जो सामाजिक ढांचा था उसी के ऊपर चलते थे। परंतु शहरों में जहाँ पे अधिक भांति भांति के इलाकों से अलग अलग जगहों से निकल के भांति भांति पृष्ठभूमियों के लोग इकट्ठे रहते थे, वहाँ पर जाति व्यवस्था जैसी चीज़ ज़्यादा प्रिवेल नहीं करती थी। अब हुआ क्या, जब शहरीकरण हो रहा था तो कल्पना कीजिए इससे मजदूरी की कितनी मांग पैदा हुई होगी, क्योंकि शहरों में नालियाँ बनाई जानी थी, सड़कें बिछनी थी, इमारतों का निर्माण होना था, शहरों को साफ किया जाना था। इसके लिए कुलियों, खुदाई करने वालों, बोझा ढोने वालों, ईंट बनाने वालों, नाली साफ करने वाले, सफाई कर्मियों, पालकी ढोने वाले, रिक्शा खींचने वालों की जरूरत थी। ये श्रम कहाँ से आता, कहाँ से आते ये लोग? तो ज़्यादातर लोग कहाँ से आ रहे थे? गाँव से निकल के आ रहे थे, क्योंकि अधिकतर लोग तो गाँव में रहते थे। शहर अभी नए नए बसने शुरू हुए थे, तो शहर जाने वाले बहुत सारे लोग निम्न जातियों के भी थे। तो वहाँ पर जाकर वो वो वाले काम नहीं कर रहे थे जो उन, वो गाँव में करते थे, या जैसा गाँव में उनके साथ भेदभाव होता था वैसा उनके साथ शहरों में नहीं हो रहा था। कुछ लोग असम, मॉरिशस, त्रिनिदाद और इंडोनेशिया आदि स्थानों पर बागानों में काम करने के लिए भी चले गए। बेटा ये वो इलाके थे जहाँ पर यहाँ पे ब्रिटिश उपनिवेशवाद था। भारत में भी ब्रिटिश उपनिवेशवाद था, तो अंग्रेज़ क्या करते थे, यहाँ के लोगों को वहाँ ले गए, वहाँ के लोगों को यहाँ ले आए, तो इस तरह काम करने के लिए वे ले जाया करते थे। नए स्थानों पर काम अक्सर बहुत कठोर था, परंतु गरीब और निचली जातियों के लोग लोगों को यह गाँव के स्वर्ण जमींदारों द्वारा उनके जीवन पर दमनकारी कब्जे और दैनिक अपमान की छूट से निकलने का मौका था। लोग कठिन परिस्थितियों में भी शहरों में काम करने के लिए तैयार थे, क्योंकि वे गाँव की जातीय व्यवस्था से तंग आ चुके थे। उन्हें वो अपमान अपमानजनक लगती थी और उन्हें ऐसा लगता था कि उनका दमन हो रहा है। तो बच्चों ये ऐसी व्यवस्था थी। इसके अलावा दूसरी तरह की नौकरियाँ भी सामने आईं। उदाहरण के लिए सेना में भी लोगों की जरूरत बढ़ रही थी, तो ब्रिटिश सेना में बहुत सारे लोग भर्ती हो रहे थे। अछूत माने जाने वाले महार समुदाय के बहुत सारे लोगों को महार रेजिमेंट में नौकरी मिल गई। तो इस तरह की रेजिमेंट्स बन गई थी जहां से लोग अपने परंपरागत कामों को छोड़कर उस तरफ आ रहे थे जहां पे उनको जातीय भेदभाव का सामना नहीं करना पड़ रहा था। दलित आंदोलन के नेता B R Ambedkar ji, B R Ambedkar ji जिन्होंने भारत का संविधान लिखा है, उसकी प्रारूप समिति के अध्यक्ष थे, तो उनके जो पिताजी थे वो भी एक सैनिक स्कूल में पढ़ाया करते थे। तो इस तरह से अब कुछ परिस्थितियां बदलने लगी थीं, परंतु जातीय व्यवस्था भारतीय समाज में बहुत अंदर तक फैली हुई थी, अभी भी कहीं देखने को मिल सकती है। परंतु जैसे जैसे शिक्षा का प्रचार और प्रसार हो रहा है तो इस तरह की अमानवीय और दमनकारी जो कुरीतियां हैं उनका दमन हो रहा है और वे धीरे धीरे कम हो रही हैं। तो बच्चों आज के लिए इतना ही। कार्यपत्र को हल करिएगा। जय हिंद, जय हिमाचल।